नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS और मैं हूं आपके साथ दिनेश कुमार। दिल्ली में aam aadmi party के संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal, कल उनके ऊपर सबकी नजरें बनी हुई थी। नजरें इसलिए बनी हुई थी कि ed ने शराब नीति घोटाला मामले में तीसरी बार पूछताछ करने के लिए उनको समन भेजा था, लेकिन निर्धारित तय समय सीमा और तिथि पर Arvind Kejriwal ed के द्वारा भेजे गए समन पर पेश नहीं हुए। इसके बाद Arvind Kejriwal ने कहा कि हम ed के पास क्यों पेश नहीं हो रहे, उसकी एक खास वजह है। जी हाँ, ये खास वजह आपको बताने वाले हैं कि क्यों Arvind Kejriwal यहाँ पर ed के सवालों का सामना नहीं कर रहे हैं। Arvind Kejriwal का कहना है कि बीजेपी के पास कोई ठोस सबूत नहीं है और वो ed का इस्तेमाल सिर्फ विपक्ष के ऊपर कर रही है और विपक्षी नेताओं को झूठे केसों में फंसाया जा रहा है। Arvind Kejriwal ने आरोप लगाते हुए कहा कि हमारे तीन साथी मनीष सिसोदिया, संजय सिंह और सत्येंद्र जैन जेल में बंद हैं, लेकिन उनके ऊपर तमाम घोटालों के आरोप लगे हैं, लेकिन ed एक पैसा भी उनसे बरामद घोटाले के तौर पर नहीं कर पाई है। Arvind Kejriwal ने कहा कि यहाँ पर यदि घोटाला हुआ है तो पैसा गया कहाँ, पैसा क्या हवा में उड़ गया, क्या जमीन में गड़ गया और चला कहाँ गया? क्यों आखिरकार ed इतनी कमजोर हो चुकी है कि वो एक पैसा ढूंढने में भी नाकाम है और झूठ के केस लगाकर यहाँ पर हमारे नेताओं को और विपक्ष को परेशान किया जा रहा है। Arvind Kejriwal ने कहा कि बीजेपी केंद्र की सत्ता में काबिज होकर वहां पर एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है और यहां से किसी भी प्रकार की राहत aam aadmi party के नेताओं को मिलती नजर नहीं आ रही। इससे पहले आपको बता दें कि दो समन Arvind Kejriwal को ed ने पहले भी भेजे थे और ed ने यह कहा था कि शराब नीति मामले में मनीष सिसोदिया और संजय सिंह से पूछताछ के बाद अब ed Arvind Kejriwal से पूछताछ करना चाहती है, लेकिन Arvind Kejriwal ने आरोप लगाते हुए कहा है कि पूछताछ के बहाने से गिरफ्तार करने की योजना है और गिरफ्तार करके वहां पर कोर्ट में किसी भी प्रकार की राहत नहीं मिलती है, जबकि कोई भी सबूत किसी भी नेता के खिलाफ ठोस नहीं मिले हैं और ed एक पैसा भी बरामद नहीं कर पाई है। Arvind Kejriwal ने केंद्र की सत्ता पर हमला बोलते हुए कहा कि प्रधानमंत्री मोदी अपने विजन में बिल्कुल फेल हो चुके हैं। 2014 में जिस प्रकार देश के तमाम लोगों तक वो काले धन, भ्रष्टाचार, बेरोजगारी, महंगाई के मुद्दे पर यहाँ पर सरकार में आए थे, उन पर अब बात करना तक पसंद नहीं करते हैं। प्रधानमंत्री अब देश के लिए रक्षक नहीं बल्कि भक्षक बन चुके हैं और ऐसे में प्रधानमंत्री तमाम योजनाएं लाकर यहाँ पर गरीब लोगों की जेब से पैसा निकाल रहे हैं और अपने कुछ चुनिंदा लोगों की जेब में वो पैसा डाला जा रहा है। आपको बता दें, Arvind Kejriwal ने आरोप लगाते हुए कहा कि भारत के ऊपर पिछले 10 सालों में जो कर्ज है वो पिछले 60 सालों की तुलना में 3 गुना बढ़ गया है। यानी कि आईएमएफ का यहाँ पर दबाव केंद्र सरकार पर पड़ता हुआ नजर आ रहा है और यहाँ से 205 लाख करोड़ रुपए का जो कर्ज है उसको चुकाने में अब केंद्र सरकार यहाँ से नाकाम होती नजर आ रही है। केजरीवाल ने तमाम आरोप लगाते हुए कहा कि विपक्ष को परेशान करना भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा रहा है और इसको आगे बढ़ाते नजर आएंगे, लेकिन जब तक हमारे खिलाफ कोई ठोस सबूत सामने नहीं आते हैं हम ed के सामने जाने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।